नमस्कार मित्रों, जय माता दी। माता रानी की कृपा से फिर से एक नई वीडियो में आप सभी का स्वागत करते हैं। आज के वीडियो makar rashi wale जातकों के लिए बेहद खास और बेहद इम्पोर्टेंट होने वाली है। आज के दिन का क्या रहने वाले आपका भाग्यशाली रंग और क्या रहेंगे आपका भाग्यशाली अंक और आज का दिनचर्या कैसे रहने वाले हैं और आज के दिन आपको कैसे कार्य करना है, इस वीडियो में आपका पूरी जानकारी मिलेगी। इस वीडियो को पूरे अंत तक देखें और वीडियो का कोई भी पार्ट पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें जय माता दी। और अभी तक आप हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। आज के दिन आपको घर के किसी नज़दीकी संबंधियों में आगमन होने वाले हैं तथा आपसी मेल मिलाप तथा विचार विमर्श में से कुछ समस्याओं का भी समाधान भी निकलेंगे। सामाजिक गतिविधियों में भी आपका सहयोग आपको अपनी पहचान व मान सम्मान भी बनाए रखने में मदद करेंगे। ध्यान रखें कि किसी भी छोटी सी गलतफहमी की वजह से मित्रों अथवा भाइयों के साथ में संबंध भी खराब हो सकते हैं। दूसरों की बातों तथा सलाह पर भी ध्यान देना जरूरी होंगे। इस समय पुरानी नकारात्मक बातों को वर्तमान पर हावी ना होने दें। आज व्यवसाय में बहुत ही संजीदगी और गंभीरता से काम करने की जरूरत होगी। सहज तेजी मंडी और जैसी व्यवसाय में से बहुत ही सोच समझ कर निर्णय ले। ऑफिस में संबंधित कामों में अपना भी कोई महत्वपूर्ण निर्णय सबके लिए लाभदायक रहने वाले हैं। व्यक्तिगत उलझनों के कारण आप घर परिवार पर भी अधिक ध्यान नहीं दे पाएंगे, जिसकी वजह से सबकी नाराजगी भी झेलनी पड़ सकती है। और आज शारीरिक और मानसिक रूप से भी थकान और कमजोरी भी महसूस हो सकती है। सुकून और शांति पाने के लिए उत्तम साहित्य को भी पढ़ने के अथवा एकांत में कुछ समय से अवश्य व्यतीत करना ही अति आवश्यकता होगी। और आज का आपका भाग्यशाली रंग रहने वाले हैं केसरिया और आज का आपका भाग्यशाली अंक रहने वाले हैं नौ। जीवन से संबंधित भागा दौड़ कम होने के कारण आज आप मौज मस्ती पर भी ध्यान दे सकते हैं। महत्वपूर्ण बातें आपके पक्ष में होगी। परिवार के किसी भी खास व्यक्ति की मर्जी से आप पर बनी ही रह सकती है। यदि आप घर में कुछ बदलाव करना चाहते हैं या मैं घर में जाना चाहता हूं तो इससे संबंधित बातों में आपको योग्य व्यक्ति की मदद प्राप्त होगी। काम से संबंधित आ रही कठिनाइयों का भी दूर करने का भी अधिक ध्यान रहने वाले हैं। पार्टनर के बीच में आकर्षण भी बना रहेंगे। अधिक गर्म या अतला हुआ खाना खाने की वजह से पेट से संबंधित कुछ समस्या भी रह सकती है। और आज प्रिंट और मीडिया के वितरण के जुड़े लोगों को अधिक अनुकूलता भी रह सकती है। अब बहन के परिवार के संबंधी कुछ अच्छा हो सकते हैं। मानसिक एकाग्रता को बनाए रखिए। और आज शिव चालीसा का पाठ करें। और आज के दिन दवा प्रतिनिधियों को भागा दौड़ी के अनुपात भी सफलता भी मिल सकती है। उठा पटक के चक्कर में बिल्कुल भी आज ना पड़े, नहीं तो नुकसान भी हो सकते हैं। स्वास्थ्य कुछ संभाल के रखने की जरूरत होगी। और हनुमान जी के सामने तेल का दीपक जलाएं और हनुमान चालीसा का पाठ करेंगे तो सारी समस्या भी दूर हो जाएंगे। किसी भी उपयुक्त व्यक्ति से परामर्श और बात के निवेश में से परिवर्तन करें। नया निवेश करने से बचें। सुपाच्य भोजन पर भी बल दें। गाय को हरा चारा डालें। और आज के दिन विद्यार्थियों के लिए समय अच्छा रह सकते हैं। नौकरी के लिए सस्ता कार भी दे रखा है तो इसके बारे में अनुकूल समाचार भी मिल सकते हैं। सांस संबंधी कुछ समस्या भी रह सकती है। गणेश मंदिर में लाल ध्वजा चढ़ाएं। और अटेंडेंट के नौकरी करने वालों के लिए समय ठीक है। नर्सिंग कर्मियों के लिए भी आज कुछ अच्छा हो सकते हैं। आंखों से संबंधित कुछ समस्या भी चल रही है तो इसमें राहत मिल सकती है। गहरे रंग का रसदार मिठाई दान करें। किसी के सामने अपनी कोई भी महत्वपूर्ण योजना भी रखना चाहते हैं तो रख लीजिए और भविष्य के लिए भी बड़ी योजना बना सकते हैं। असिर दर्द भी रह सकते हैं। अमोघ शिव कवच का पाठ करें। निकट के मित्र अच्छी सूचना भी मिल सकती है। साहित्यकारों के लिए भी समय और मेहरबानी भी हो सकते हैं। खान पान का भी मामला गड़बड़ाहट हो सकती है। कुत्तों को रोटी गुड़ से डालकर खिलाएं। और आज पत्रकारिता के वरिष्ठ लोगों की अधिक अनुकूलता भी रह सकती है। शिक्षकों के लिए भी परेशानी भी हो सकती है। व्यर्थ की भागादौड़ी भी हो सकती है। पिता को मिष्टान भेंट करें। लिपिक वर्ग के कर्मियों को कुछ सजगता भी हो सकती है। परिवार की आवश्यकता की पूर्ति में प्राथमिक से लगे। माता की तरफ से खास ध्यान दें। और सरस्वती देवी का भी पीले फूल को माला पहनाएं। और आज के दिन आपको इस समय अपने वित्तीय कार्यों को ज़्यादा ध्यान दें। ऐसा करने से आपको भविष्य के लिए बहुत ही फायदेमंद रहने वाले हैं। कुछ दैनिक उलझनों से निजात मिलने से भी मानसिक सुकून बना रहेंगे। कलात्मक क्षेत्र से रुचि भी बढ़ने वाली है और अपने परिवार के संबंधित जरूरतों को नज़रअंदाज ना करें। कोई भी महत्वपूर्ण निर्णय आज स्थगित ही रखें तो अच्छा रहने वाले हैं। आप अब किसी भी दुविधा में बुरी तरह से नहीं तो फंस सकते हो। अपने बजट के भी ज़्यादा ध्यान खर्च कर करना आपको तनाव दे सकते हैं। आज व्यावसायिक स्थल पर भी अपनी उपस्थिति अनिवार्य है। किसी नए प्रोजेक्ट में ठोस तथा महत्वपूर्ण निर्णय उचित रहने वाले हैं। प्रॉपर्टी से संबंधित व्यवसाय में कोई भी अच्छी डील होने की भी संभावना है। ऑफिस में किसी के भी वाद विवाद की स्थिति भी बन सकती है। घर का वातावरण भी सुख शांति से परिपूर्ण रहने वाले हैं। अचानक ही किसी पुराने मित्र से मुलाकात और खुशी नई ऊर्जा भी प्रदान करने वाली है। छोटी छोटी बातों पर भी तनाव लेना आपकी कार्य क्षमता पर भी प्रभावित करेंगे। अब मेडिसिन में कुछ समय से अवश्य व्यतीत करने की भी जरूरत होगी।
आज आपको अपने द्वारा की गई गलतियों की एहसास होने वाले हैं, जिससे सुधारने का भी कोशिश आपके द्वारा ही की जाएंगे। लोगों के साथ में संबंध ठीक करने की कोशिश भी आपके द्वारा ही की जा सकती है। आपको मिल रही यश के बावजूद भी समाधान मिलना फिलहाल कठिन लग रहा है। काम से संबंधित मिल रहे अवसर का भी जांच परख कर ही अपना निर्णय ले। प्रेम संबंध में रिलेशनशिप से संबंधित बातों में अधिक उलझने की वजह से काम के नजरअंदाज किया जा सकते हैं। शरीर में बढ़ती डिहाइड्रेशन की वजह से कुछ थकान भी महसूस हो सकती है। सकारात्मक के प्रवृत्ति के लोगों के साथ में कुछ अवश्य व्यतीत करें। भावनात्मक रूप से खुद के सख्त महसूस करेंगे तथा सामाजिक दायरा भी बढ़ने वाले हैं। युवाओं को अपने के लक्ष्य को भी हासिल करने की सफलता मिलेगी। जल्दबाजी के लिए भी फैसले बदलने पर भी पड़ सकते हैं। बेहतर हो होगा कि सोच विचार करके ही कोई भी कार्य करें। अपने निजी कार्य में से उचित समय ना निकाल पाने की वजह से मन में कुछ कुंठा और ये उदासी भी जैसी स्थिति भी रहने वाली है। कारोबार में मनोवांछित परिणाम भी हासिल होंगे, परंतु जल्दी सफलता पाने के चक्कर में किसी गलत रास्ते का भी चुनाव ना करें। भूमि तथा वाहन से संबंधित व्यवसायिक गतिविधियों में भी सुधार आएंगे और राजकीय कार्यों में से कुछ बाधाएं भी आ सकती है। पति पत्नी के संबंध में मधुर रहेंगे। प्रेमी प्रेमिका के डेटिंग पर जाने का भी अवसर भी सु, सुलभ भी होने होंगे। अपने व्यवस्थित खान पान तथा दिनचर्या आपको मानसिक और शारीरिक रूप से स्वस्थ रखने वाले हैं और आप पूरी ऊर्जा के और से दैनिक कार्यों में संपन्न भी कर पाएंगे। और आज आपको परिवार के भी कुछ लोगों के प्रति अपने गुस्सा को महसूस हो सकते हैं। आपके द्वारा कई बातों को भी ना समझाना आपके लिए भी सुझाव का भी ठुकराने का भी वजह से रो, रोष निर्माण होगा। हर व्यक्ति आपका निर्णय लेने के लिए स्वतंत्र होता है, इस बात को जानिए। और दूसरों के जीवन के नियंत्रण में लाने का भी कोशिश आपके द्वारा ही उनके ऊपर के तनाव बढ़ा सकती है। महिलाओं को अपने कार्य क्षेत्र में आगे बढ़ने के लिए अधिक ध्यान पूर्वक काम करना होगा। पार्टनर के प्रति मन में उत्पन्न हो रही भावना में से तुरंत प्रकट ना करें। पेट में बढ़ती गैस के कारण बेचैनी भी महसूस हो सकती है और आज कोई भी महत्वपूर्ण उपलब्धियां भी आपका इंतजार कर रही है। इसमें बेहतरीन समय का भी उचित सदुपयोग करें। महिलाओं के लिए समय विशेष रूप से अनुकूल है। वे अपनी व्यक्तिगत तथा प्रमोशनल गति।